अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने गर्बपात के अधिकार का कानूनी दर्जा खत्म कर दिया जिसके बाद अब इस मामले ने तूल पकड़ लिया है कोर्ट के इस फैसले के बाद से महिलाओ समिछ सेक्ड लोगों ने सडकों पर विरोध प्रदर्शन किया वही अब महिलाओं ने देश्वयापी सेक्स ट्राइक की धंकी देडा भी है महिलाओं ने कहा है कि जब तक वो खुद गर्बबती नहीं होना चाहती तब तक वो किसी भी पुरुष के साथ यौन सम्मन नहीं बनाएंगी न्यूयोप में सडकों पर विरोध कर रही एक महिला ने कहा कि हमारे मन में सुप्रिम कोर्ट को लेकर डर है उन्होंने कहा मुझे ऐसे लोगों की खोज है जो सामुहिक सिक्स ट्राइक को फॉलो कर सके महिला ने आगे कहा कि कोर्ट के फैसले के बाद हमारे पास नारा लगाने के अलावा और कोई चारा नहीं बचा है बता दे कोर्ट के खिलाफ ये मांग इतनी बढ़ गई है कि सोशल मीडिया पर ट्रेंड करने लगा है एक अन्य शक्स ने कहा कि महिलाव के इस अधिकार को जब तक कानूनी मान्यता नहीं मिल जाती तब तक सेक्स ट्राइक जारी रखेंगे अमरीके महिलाए हाथ में बैनर पोस्टर लेकर सोशल मीडिया पर अपनी तस्विरे शेयर कर रही है उन्होंने इस दोरान ये भी कहा कि वो अंचाहे प्रेगनेंसी का जोखिम नहीं उठा सकती जिस कारण ना तो वो अब अपने पती या किसी पुरूश के साथ यौन सम्मन नहीं बनाएंगे बताया जा रहा है कि अमरीका के 50 राज्यों में से 26 राज्यों ने गर्वपात को कानूनी तौर पर प्रतिबंधित करने की तयारी शुरू कर दी है सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंची जाता है सुरूची मसाले खाने में हो रूची तो घर लाइए सुरूची